कैसा रहा आज का मार्केट? सो, आज ब्रॉड बेस पे, फिर वो लार्ज कैप हो, मिड कैप हो, स्मॉल कैप हो, हर लेवल पे मार्केट में हमने आज करेक्शन देखा है। कोई रीजन, स्पेसिफिक रीजन नहीं है, ऐसा कोई स्पेसिफिक रीजन नहीं है। आई थिंक ओवरऑल, अ, मतलब बोरिंग मार्केट होने वाला है ये for the rest of the year, calendar year, ऐसा मुझे लगता है। जब मैं ये मार्केट को देख रहा हूं तो मुझे 2011 से लेके 2013 की याद आती है कि जहां पे कुछ ज्यादा मूवमेंट्स ही नहीं थे मार्केट में, एक साइडवेज की तरह मार्केट चल रहा था। But what we need to understand कि जो अर्निंग्स है, जो प्रॉफिटेबिलिटी है कंपनीज की, धीरे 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 बढ़ती जा रही थी, बट जो एंथुजियाज्म मार्केट में होना चाहिए वो नहीं था। And that's how markets behave. So एक लीनियर वे से मूवमेंट मार्केट में कभी होती नहीं है, एंड वही एक चीज फिर से एक बार यहां पे हम रिपीट होते हुए देख रहे हैं। सो, कुछ स्पेसिफिक अगर न्यूज, स्टॉक स्पेसिफिक या सेक्टर स्पेसिफिक आज हम थोड़ी सी डिस्कशन करेंगे। तो पहला जो स्टॉक है जिसके बारे में आज हम बात करेंगे, जो 12% से आज ऊपर गया है, 12% से, स्टॉक का नाम है Rail Vikas Nigam Ltd. तो ऐसा क्या हो गया? तो ये जो कंपनी है इसका एक जॉइंट वेंचर हुआ है with Russian firm Transmash holding. तो ये जो जॉइंट वेंचर हुआ है यहाँ पे, तो जिसमें Rail Vikas Nigam Ltd का सिर्फ 25% का स्टेक है, बचा हुआ स्टेक एक तो रशियन कंपनी का और, और एक कंपनी उसमें जॉइंट वेंचर में है। तो वंदे भारत ये जो ट्रेन है काफी एक सक्सेसफुल ट्रेन मानी जा रही है इंडिया में, एक नया अवतार ट्रेन ने रेलवेज ने लिया है ऐसा लग रहा है यहाँ पे। तो ये यहाँ पे एक्सपांशन मोड में है ये इनिशिएटिव रेलवेज का। तो उसके अंडर 200 ट्रेन्स का एक जो बिड है वो इन्होंने जीता है। तो इन्होंने बिड किया था 58,000 करोड़ रुपीस का वो बिड उन्होंने किया था जो अप्रूव हुआ है, जिसमें ये 200 वंदे भारत ट्रेन्स को मैन्युफैक्चर करेंगे और उसके बाद सर्विसिंग वगैरह भी रहेगी, उसकी मेंटेनेंस का वो एक कॉन्ट्रैक्ट है। सो एक वंदे भारत ट्रेन बनाने का कॉस्ट है 120 करोड़ रुपए, यानी 200 अगर वो वंदे भारत ट्रेन्स बनाएंगे तो टोटल कॉस्ट जो लगेगा इस जॉइंट वेंचर को वो रहेगा 24,000 करोड़ रुपीस का। बिड कितने का है? 58,000 करोड़ रुपीस का। ऑब्वियसली उसमें मेंटेनेंस है, सर्विसिंग है, बट स्टिल एक अच्छी प्रॉफिटेबिलिटी का एंगल यहां पे दिख रहा है हमें। 34,000 करोड़ रुपीस का ऑपरेटिंग प्रॉफिट यहां से निकल सकता है, या फिर थोड़ा बहुत बाकी सारे कॉस्ट वगैरह निकाल के एक अच्छा आ, मतलब ऑलमोस्ट 50% तक का मार्जिन इस कॉन्ट्रैक्ट से निकल सकता है, बट ओवर द पीरियड निकलेगा। उसमें से 25% will go to rail Nigam, Rail Vikas Nigam Ltd. So overall अगर आप देखोगे 1400 करोड़ रुपए का क्वार्टरली प्रॉफिट जनरेट अभी अगर कर रहा है ये कंपनी, या, या, या क्वार्टरली चार पांच हजार करोड़ रुपए के रेवेन्यू इस कंपनी के हो रहे हैं। सो डेफिनेटली ये एक बहुत बड़ा कॉन्ट्रैक्ट कंपनी को मिला है, जॉइंट वेंचर को मिला है, जिसमें से 25% will go towards Rail Vikas Nigam Ltd because it's a joint venture. तो जो जो परसेंटेज शेयर है किसी किसी का उसके हिसाब से यहाँ पे, अ, शेयरिंग होगा आगे जाके। So I think this is good. Uh, so ultimately, uh, जो मेजर, अ, क्या बोलते हैं उसमें जो एक्सपर्टीज है वो फॉरेन कंपनी की ही ज़्यादा लग रही है, अदरवाइज इतना बड़ा स्टेक कैसे मिलता। So but it's still it's a good thing. So, uh, hopefully everything will get manufactured in India. So उसकी वजह से again I always say that I really love this ecosystem कि भाई आप आओ, इंडिया में पैसे कमाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। We also want investments from outside, but जब आप यहाँ पे आ रहे हो तो यहाँ पे आओ, यहाँ पे यूनिट्स बिठाओ, यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग करो, सो दैट एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा। और अगर एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा तो ऑब्वियसली उसका कंजम्पशन पे एक पॉजिटिव इंपैक्ट होगा ही होगा। So that's a really positive news today. दूसरा जो स्टॉक है उसके बारे में बात करेंगे, मारुति सुजुकी। आज स्टॉक डाउन है दो ढाई परसेंट से। रीजन आई थिंक फरवरी की मंथ के जो सेल के नंबर आए वो इतने अच्छे नहीं है। सो, uh, ओवरऑल जो ग्रोथ मतलब पैसेंजर व्हीकल में वैसे देखा जाए तो डबल डिजिट ग्रोथ हुई है पूरे मार्केट की अगर हम बात करते हैं, बट दिस कंपनीज, uh, की जो ग्रोथ हुई है पैसेंजर व्हीकल्स में वो सिंगल डिजिट में हुई है, एंड दैट्स वाई थोड़ा सा मार्केट, uh, ने उसको डिसअपॉइंटिंगली लिया है एंड इसीलिए स्टॉक आज नीचे। तीसरा जो हम बात करने वाले वो सेक्टर के बारे में बात करेंगे। तो सेक्टर के बारे में अगर हमें बात करनी है तो I think life insurance sector के बारे में यहाँ पे बात करना बहुत जरूरी है। आफ्टर बजट, अ, बजट में जो अनाउंसमेंट्स आए हैं नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर के लिए, जिसमें न्यू टैक्स रेजिम को बहुत ज़्यादा प्रमोट किया गया है, तो उसकी वजह से लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज पे एक धीरे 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 एक, अ, pressure बनता दिख रहा है। इंडिया में insurance as an investment for tax saving purposes से एक सबसे ज्यादा पुश होता है। दो, uh, what I am hearing from my friends in this industry कि ये जो क्वार्टर है इसमें बहुत ज्यादा पुश किया जा रहा है from insurance companies to sell even big products more than 5 lakhs के जो इंश्योरेंस के प्रोडक्ट्स है पर एनम के, अ, प्रीमियम के, वो भी बहुत ज़्यादा पुश किए जा रहे हैं। ऐसा दिखाया जा रहा है कि भाई यही लास्ट अपॉर्चुनिटी है आपको इन्वेस्ट करने की, अदरवाइज अगले साल से तो गवर्नमेंट ने उसको बंद ही किया है। सो आई थिंक <laughs> मिस सेलिंग है, कंप्लीटली मिस सेलिंग है, no doubt about that, but that's how they are promoting it. And this, so but this particular action, ये जो भी चीज़ें हो रही है, ये एक क्वार्टर वगैरह के नंबर्स अच्छे कर सकता है, बट ओवरऑल जो एक ग्रोथ पोटेंशियल, अ, है वो कहीं ना कहीं हैम्पर हुआ है, ऐसा मुझे लगता है। और insurance as a risk management tool के पॉइंट ऑफ व्यू से आप बात करोगे तो उसी तरीके से सेल करने की जो इच्छा है इस, अ, सेक्टर में जो लोग काम करते हैं उनकी, वो कितनी है, उस पर सारा दारोमदार अभी बना रहेगा ग्रोथ के पॉइंट ऑफ व्यू से। Because incentives from investment point of view insurance के गवर्नमेंट ने निकाल दिए हैं because of the new tax regime.
सो अब ये चैलेंज ये इंडस्ट्री कैसे लेती है वो भी देखना जरूरी है। प्लस जो स्केरसिटी प्रीमियम एक हाथ दूसरी कंपनी लिस्टेड थी उसकी वजह से एक अच्छा खासा स्केरसिटी प्रीमियम इस इंडस्ट्री को मिला था, जो अभी मिलता हुआ नहीं दिख रहा है। बहुत सारी कंपनीज आगे जाके भी लिस्ट हो सकती है Life insurance बिजनेस में। एलआईसी में भी अभी थोड़ा सा ही स्टेक निकाला गया है गवर्नमेंट की तरफ से, आगे जाके और ज्यादा डिसइन्वेस्टमेंट्स एलआईसी में हो सकते हैं, तो वो भी एक ओवर सप्लाई मार्केट में नंबर ऑफ शेयर्स का आ सकता है। So that will also create pressure on valuation. So जो रिच वैल्यूएशन, प्रीमियम वैल्यूएशन इस इंडस्ट्री को मिले थे वो कंटिन्यू होंगे, सस्टेन होंगे ऐसा लगता नहीं है। सो वो pressure बना ही रहेगा इंश्योरेंस इंडस्ट्री पे, ये देखना भी यहाँ पे जरूरी है। अब एक news I was reading and that was regarding कि कैसे कुछ कुछ YouTube channels are promoting some small cap वगैरह स्टॉक्स और वो manipulation फाइंड आउट हुआ है। आठ करोड़ रुपए का ऐसा प्रॉफिट जनरेट किया गया है चार यूट्यूब चैनल से, and there were some celebrities, film celebrities which were also involve in that, जिनको 29 लाख और उनकी पत्नी को 37 लाख रुपीस का प्रॉफिट हुआ है। वो कौन है फिल्म एक्टर, कौन है वो जो जिसने manipulation किया? अगर आपको पता है तो कमेंट सेक्शन में बोलिएगा। सो देखते हैं, सेबी ने उनको मतलब पनिश पनिश किया है इस चीज सब चीज़ों के लिए। सो I think ये जो माल प्रैक्टिसेस चल रही है they need to stop, because this is one medium from learning point of view, educating point of view अगर किया जाए तो बहुत ही बढ़िया तरीके से एक इन्वेस्टर एजुकेशन क्रिएट हो सकता है। But problem is instant gratification, फिर वो वो यूट्यूबर्स का हो या फिर वो फॉलोअर्स का हो, ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है और वो उस जाल में फंस जाते हैं। सो I think वो नहीं फंसना है, that is very important. Make your investing process a boring process, then and then only it will be effective in achieving your financial goals. ये देखना यहाँ पे जरूरी है। So please do not fall prey to such kind of YouTubers. ये एक रिक्वेस्ट है आप लोगों के सामने। ये बहुत अच्छा मीडियम है, अगर इसको बहुत अच्छी तरीके से यूज किया जाए so this can create revolution, there is no doubt about that. अब अडानी ग्रुप के बारे में भी बात करनी होगी, because supreme court ने एक फाइव मेंबर्स की कमिटी फॉर्म की है कि जो ये जो भी एलिगेशंस लगाए हैं अडानी ग्रुप पे regarding stock manipulation and all those things, वो पूरा एग्जामिन करेगी। और इस पर्टिकुलर मूव के बाद स्टॉक्स एक्चुअली ऊपर चले गए, सो वो भी एक सरप्राइजिंग है। सो it मतलब I don't know, मतलब इसमें से क्या कुछ कंक्लूजन निकालना चाहिए क्या? So I don't want to conclude anything out of it, but I would be watching this particular development quite closely कि यहाँ पे एग्जैक्टली हो क्या रहा है वही समझ में नहीं आ रहा है। And that's why sometimes joy of missing out is so good in such kind of situations, ऐसा मुझे लगता है। And I hope that क्या if you are following us for long time so you will also enjoy these things. So let's see. बाकी आई थिंक दोस्तों ये जो पेशेंस टेस्टिंग का काम होने वाला है ये बहुत लंबा चल सकता है। uh, मतलब एक साल ऑलरेडी हमने देखा है और शायद ये फाइनेंशियल ईयर भी वैसा ही रह सकता है, ऐसा माना जा रहा है, बिकॉज जो इन्फ्लेशन का स्टिकीनेस है वो इस वेस्टर्न वर्ल्ड में वो थोड़ा सा ज्यादा लग रहा है। सो फॉल जो है under unless Federal Reserve, other central bankers become comfortable, तो वो कम होगा। इंटरेस्ट रेट कब कट होंगे, सो वो दो तीन क्वार्टर का तो समय लगेगा और तब तक मार्केट ये ऐसे थोड़े बहुत ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके ऐसे कंसोलिडेट होता रहेगा। Until unless there is very very negative news, market बहुत ज़्यादा गिरने के चांसेस मुझे बहुत कम लगते हैं। बट एक चीज़ हमें हमेशा देखनी है कि what is the price to earnings ratio of Nifty या सेंसेक्स, और कैसे धीरे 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 कंपनीज अपनी अर्निंग्स बढ़ाते जा रहे हैं। Companies with low debt to equity या फिर nil debt to equity, zero debt to equity, ये जो कंपनीज है, good return on capital employed, good return on equities, I think ये companies will be doing really well, they will keep looking attractive. थोड़ा सा प्रीमियम वैल्यूएशन इन कंपनीज को होता है, बट, uh, स्टॉक प्राइस में ज़्यादा मूवमेंट नहीं लगेगी, दिखेगी आपको। There will be a very good year. I don't know whether it will be 2024 और 25, but I think everything will get averaged out. So अपना डिसिप्लिन फॉलो कीजिए इन्वेस्टिंग का, एस आई पी वे से इन्वेस्टिंग करते रहिए, फाइनेंशियल गोल्स को लिंक करके इन्वेस्टिंग करते रहिए। I think that is the best approach to have. So आशा करता हूँ कि आज का भी वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। दिल्ली वालों, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मार्च 2023 को we will be in Delhi. So एक सेशन हम वहां पे ले रहे हैं, उस सेशन को अगर आप अटेंड करना चाहते हो तो उस सेशन को, अ, सीट बुक करने की लिंक मैंने कमेंट सेक्शन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, तो प्लीज़, अ, वहां पे जाके आप आपका सीट बुक कीजिए। Twenty fifth of March 2023 we will be in Delhi. Connaught Place में वो सेशन होने वाला है। स-, जगह कौन सी है, क्या है, वो सारे डिटेल्स आपको ईमेल पे मिल जाएंगे once you book the seat. So आशा करता हूँ आप ज़रूर उस, अगर आप दिल्ली से हो, गुड़गांव से हो या एनसीआर से हो, तो you, we would like to meet you in Delhi. So next video तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए दोस्तों। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।